Welcome to CIVILS ONLY. Yearly current affair series का यह पार्ट एट है, तो कंटिन्यू करते हैं वीडियो। पहला प्रश्न है, कार्मिक जन शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा सुशासन सप्ताह का आरंभ कहाँ पर किया गया है? ऑप्शंस हैं तेलंगाना, नई दिल्ली, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। इसका करेक्ट आंसर होगा नई दिल्ली। देखिए, ये जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह हैं, कार्मिक जन शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री हैं, इन्होंने आज़ादी के अमृत महोत्सव समारोह के अंतर्गत सुशासन सप्ताह का शुभारंभ किया है नई दिल्ली में। इसका विषय है प्रशासन गांव की ओर। जन शिकायतों को दूर करने और सेवा में सुधार के लिए यह कार्यक्रम सभी जिलों जिलों और केंद्र शासित प्रदेशों में भी आयोजित किया जाएगा। और जो सुशासन दिवस है, ये अटल बिहारी वाजपेयी जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, जो कि 25 दिसंबर को इनकी जयंती होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया में किस द्वीप पर प्रमुख ज्वालामुखी सुमेरु अवस्थित है? ऑप्शंस हैं जावा, सुमात्रा, थाईलैंड या बोर्नियो। इसका करेक्ट आंसर होगा जावा द्वीप। दो देखिए, इंडोनेशिया में जावा द्वीप जो है ये यहाँ की सर्वा सर्वाधिक जनसंख्या वाला द्वीप है, जहाँ पे इंडोनेशिया की लगभग पचपन प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है और वहीं पे ये ज्वालामुखी सुमेरु अवस्थित है। यहाँ हाल ही में एक विस्फोट हुआ है जिसमें लगभग दो किलोमीटर तक की राख और धुआं निकला है और ये इतना भयानक था, इसकी लेयर इतनी मोटी थी कि वहाँ पे जितने भी लोग थे वो बुरी तरह प्रभावित भी हुए हैं, जिससे वहाँ से लोगों को हटाया भी गया। और इससे पहले इसी द्वीप पर सुमेरु पर्वत में बहुत ज़्यादा तीव्र गति से लावा निकला था, जिसमें लगभग छियालीस लोगों की मौत भी हो गई थी, जिसमें हज़ारों लोग लापता और विस्थापित भी हो गए थे। और जो ये माउंट सुमेरु सुमेरु है, ये इंडोनेशिया का एक सक्रिय ज्वालामुखी है। इसमें लगभग अभी तक 55 विस्फोट दर्ज किए गए हैं, जिसमें से दो दस ऐसे थे जो बहुत ही घातक थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन है, सहाय योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, झारखंड या गुजरात। इसका करेक्ट आंसर होगा झारखंड।
देखिए, हाल ही में चाईबासा के एसोसिएशन ग्राउंड में झारखंड के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन ने सहाय योजना की शुरुआत की है, जिसका मकसद क्या है? खेल प्रतिभाओं को बढ़ावा देना है। इस योजना के अंतर्गत 2000 से 10,000 रुपये तक की प्रोत्साहन राशि भी प्रदान की जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे नदी उत्सव की थीम के अंतर्गत शामिल किया गया है? ऑप्शंस हैं स्वच्छता, देशभक्ति, पारिस्थितिकी, उपर्युक्त सभी। इसका करेक्ट आंसर होगा उपर्युक्त सभी, यानी कि नदी उत्सव थीम के अंतर्गत ये तीनों हैं। हालांकि ये जो नदी उत्सव मनाया जा रहा है ये चार थीम पे आधारित है, यानी इसके चार विषय हैं, तीन तो यहाँ दिए गए हैं, फोर्थ डिस्कस इसमें डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, नदी उत्सव 16 दिसंबर 2021 को स्टार्ट हुआ था और 23 दिसंबर 2021 को समाप्त हुआ, जो कि ये अखिल भारतीय आयोजन था जिसमें इसमें चार मिनिस्ट्री ने संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया था। मिनिस्ट्री के नाम है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, जल शक्ति मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय एवं पर्यटन मंत्रालय। और जो इसकी थीम है, देखिए यहाँ पे स्वच्छता, देशभक्ति, प्रकृति और पारिस्थितिकी, भक्ति और आध्यात्म के अंतर्गत ये आयोजित किया गया है नदी उत्सव 2021। और ये नदी उत्सव का आयोजन इस बार आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत किया गया है। और नदियां हैं इसकी, किन नदियों पर किया जा रहा है? नदियां हैं ब्रह्मपुत्र, सिंधु नदी, नर्मदा, साबरमती, महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, गंगा, यमुना सहित कई महत्वपूर्ण नदियों पर इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी टोपी गवर्नर पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शंस हैं डॉक्टर यारलागड्डा लक्ष्मी प्रसाद, वेंकैया नायडू, पीयूष गोयल या पलनी स्वामी। इसका करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर यारलागड्डा लक्ष्मी प्रसाद। देखिए, भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा अभी हाल ही में गांधी टोपी गवर्नर पुस्तक का विमोचन किया गया है और इसके लेखक हैं डॉक्टर यारलागड्डा लक्ष्मी प्रसाद, जो कि राजभाषा आयोग के अध्यक्ष भी हैं। और ये पुस्तक आंध्र तेलुगु भाषा में लिखी गई है और किसके ऊपर आधारित है ये? इदपुंगति राघवेंद्र राव के जीवन पर आधारित है, जो कि ब्रिटिश प्रशासन में एक प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी, विधायक और मध्य प्रांत के राज्यपाल थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
सिक्स्थ क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर रत्न एवं आभूषण क्षेत्र के लिए एक मेगा कॉमन फैसिलिटी सेंटर की आधारशिला रखी गई है? ऑप्शंस हैं महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान या हरियाणा। इसका करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र। देखिए, हाल ही में केंद्रीय वाणिज्य मंत्री श्री पीयूष गोयल द्वारा मुंबई में सांता क्रूज इलेक्ट्रॉनिक निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र S E E P Z special economic zone S E Z में ये रत्न एवं आभूषण क्षेत्र के लिए एक मेगा कॉमन फैसिलिटी सेंटर की आधारशिला रखी गई है, जिसकी निर्माण लागत राशि सत्तर करोड़ रुपए होगी। और यह परियोजना रत्न एवं आभूषण के लिए देश के महत्वपूर्ण विनिर्माण केंद्र के मध्य में स्थित मुख्य रूप से व्यापार सुविधा एवं कौशल प्रशिक्षण पर केंद्रित होगी। वर्तमान में ये मेगा सांता क्रूज इलेक्ट्रॉनिक निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र यानी कि S E E P Z हमारे कुल रत्न एवं आभूषण निर्यात में लगभग तीन बिलियन अमेरिकी डॉलर का योगदान देता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेवेंथ क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रक्षा संपदा प्रबंधन संस्थान यानी कि National Institute of Defence Asset Management ने किस क्षेत्र में उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की है? ऑप्शंस हैं भूमि सर्वेक्षण, आपदा प्रतिक्रिया, सुरक्षात्मक रणनीति या इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर होगा भूमि सर्वेक्षण। National Institute of Defence Asset Management जो कि प्रमुख केंद्रीय प्रशिक्षण संस्थानों में से एक है, इसने भारत सरकार की क्षमता निर्माण पहल के अंतर्गत हाल ही में भूमि सर्वेक्षण में उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की है। और रक्षा संपदा संगठन अपने कार्यक्षेत्र में विशेषज्ञता के अंतर्गत लगातार भूमि सर्वेक्षण करता रहता है और इस तरह की गतिविधियों के आधार पर इस क्षेत्र में विशेषज्ञता विकसित करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ड्रुक ग्यालपो प्रदान करता है? ऑप्शंस हैं China, Thailand, Bhutan, South Korea. इसका करेक्ट आंसर होगा भूटान। देखिए, अभी हाल ही में भूटान द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वहाँ के सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the Druk Gyalpo देने का निर्णय लिया गया है। वहाँ के प्रधानमंत्री के अनुसार, यानी भूटान के पीएम के अनुसार, भारत के प्रधानमंत्री ने बिना किसी शर्त के दोस्ती निभाई है कई सालों से और कोरोना वायरस महामारी के दौरान बहुत मदद भी की है। इस वजह से वहाँ का सर्वोच्च नागरिक सम्मान देने का निर्णय लिया गया है।
और भूटान जो है, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसकी राजधानी थिम्पू है, भारत का पड़ोसी देश भी है। वहाँ के प्रधानमंत्री लोटे शेरिंग हैं वर्तमान में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन है, हाल ही में किस चक्रवाती तूफान ने दक्षिणी फिलीपींस को प्रभावित किया है? ऑप्शंस हैं राय, केंटुकी, निवात या अम्फान। इसका करेक्ट आंसर होगा राय। देखिए, अभी हाल ही में दक्षिणी फिलीपींस में भयंकर तूफान राय के कारण भारी बाढ़ और विनाश की चेतावनी के बीच हजारों लोग प्रभावित हुए हैं। उन्हें दूसरी जगह शरण लेने के लिए भी मजबूर होना पड़ा है। और ये जो राय नामक तूफान है, ये लगभग 175 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वहाँ के लोकप्रिय पर्यटन द्वीप सिरगांव में दस्तक दिया है। इस तूफान, यह तूफान इस वर्ष दक्षिण पूर्व एशियाई देश में आने वाले जितने भी तूफान थे उनमें सबसे शक्तिशाली तूफानों में से एक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन सा देश 2022 में महिला अंडर 18 और अंडर 19 दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? ऑप्शंस हैं जापान, चाइना, इंडिया, फ्रांस। इसका करेक्ट आंसर होगा इंडिया। देखिए, भारत 2022 में महिलाओं की अंडर 18 और अंडर 19 दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ चैंपियनशिप यानी सैफ की मेज़बानी करेगा। महिलाओं की अंडर 18 सैफ चैंपियनशिप 3 से 14 मार्च तक आयोजित की जाएगी, जबकि 19 अंडर 19 प्रतियोगिता 25 जुलाई से 3 अगस्त तक आयोजित होगी। और इन कार्यक्रमों की डिक्लेरेशन किसके द्वारा की गई है? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ द्वारा। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन था। इस सीरीज को कंटिन्यू करते हुए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू.